Hello and welcome to the our new YouTube channel Ignite Desire Education. दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, इस चैनल पर हम एजुकेशन से रिलेटेड वीडियोस लगातार पोस्ट करते रहते हैं। तो एजुकेशन से रिलेटेड वीडियोस को लगातार देखते रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा नया चैनल इग्नाइट डिज़ायर एजुकेशन। तो दोस्तों, आज जिस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं वो वीडियो है joystick. तो सबसे पहले बात आती है what is joystick. Joystick basically आखिर होता क्या है। जिस तरह से माउस एक कर्सर कंट्रोल डिवाइस होता है, उसी तरीके से joystick भी कर्सर को कंट्रोल करने के काम में आता है। बेसिकली इसका नाम joystick कंट्रोल स्टिक के नाम पे पड़ा, जो कि पायलट्स एरोप्लेन उड़ाते समय यूज़ करते हैं। अब बात करते हैं कि ये कंप्यूटर में joystick वर्क किस प्रकार करता है। ये बेसिकली सिंपल प्रिंसिपल पे आधारित होता है कि हैंड किस तरफ मूव किया, ये कंप्यूटर जॉयस्टिक्स में लगे हुए सेंसर्स को पता चल जाता है, जिसके थ्रू ये संदेश कंप्यूटर में भेजते हैं, जिसके बाद कंप्यूटर इनको ऑपरेट करता है और कर्सर को इधर से उधर मूव करता है। फर्स्ट joystick सन 1926 में सीबी मिरीक के द्वारा बनाया गया था। बात करेंगे उन पोर्ट्स के बारे में जिनमें joystick कनेक्ट होता है। बेसिकली कंप्यूटर में joystick को कनेक्ट करने के लिए यूसी यूएसबी बोर्ड पहले से ही बना होता है। तो वो चार पोर्ट हैं, Bluetooth, game port, serial port और USB। So first of all हम बात करेंगे Bluetooth के बारे में। Bluetooth का यूज़ बेसिकली वायरलेस कनेक्शन को मेंटेन करने के लिए होता है। इसका प्रयोग कीबोर्ड में, माउस में, पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट्स, कंप्यूटर और स्मार्टफोन्स में किया जाता है। Bluetooth का प्रयोग जिन डिवाइसेस में किया जाता है वो सारे डिवाइसेस ये हैं: Bluetooth headphones, Bluetooth keyboard and Bluetooth mouse, Bluetooth speaker, Bluetooth car, Bluetooth watch, Bluetooth lock. So अब बात करते हैं gameport की। gameport बेसिकली एक 15 पिन का कनेक्टर होता है जिसको आईबीएम ने सन 1981 में इन्वेंट किया। gameport के through joystick, game pads, steering wheels और अदर डिवाइसेस को कनेक्ट किया जा सकता है। अब बात करते हैं सीरियल पोर्ट के बारे में। सीरियल पोर्ट सीरियल पोर्ट एक प्रकार का असिंक्रोनाइज पोर्ट होता है। इसके थ्रू केवल एक बार में केवल एक बिट का ट्रांसफ़र किया जा सकता है। शुरुआती दौर के सीरियल पोर्ट्स में केवल वन साइडेड कम्युनिकेशन होता था, यानी कि केवल एक ही तरफ से डेटा को सेंड किया जा सकता था, दूसरे तरफ से नहीं। पर आधुनिक सीरियल पोर्ट्स में ऐसी सुविधा उपलब्ध है कि दोनों ही तरफ से डेटा को ट्रांसफ़र किया जा सकता है।
एंड जो नेक्स्ट पोर्ट है उसका नाम है यूएसबी। यूएसबी यानी यूनिवर्सल सीरियल बस। ये सबसे ज़्यादा प्रयोग में आने वाला पोर्ट होता है। इसके through digital cameras, printers, scanners, external hard drives etcetera को कंप्यूटर से कनेक्ट किया जाता है। अब बात करते हैं Types of joystick, यानी कि joystick कितनी प्रकार की होती है। बेसिकली joystick पांच प्रकार की होती है: digital joystick, paddle joystick, analogue joystick, PC analogue joystick और जॉयपैड्स। आइए अब जानते हैं इनके प्रकारों के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं डिजिटल। सबसे पहले बात करते हैं डिजिटल joystick के बारे में। ये सबसे ज़्यादा प्रयोग होने वाले joystick है और इन्हें ही अटारी स्टाइल joystick भी बोला जाता है। इनका use left, right, up, down और फायरिंग के कमांड्स देने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं पैडल joystick के बारे में। यह सबसे पुराने स्टाइल के जॉयस्टिक्स हैं। इनका यूज़ काफ़ी पहले किया जाता था और कहा जाता है कि जब फर्स्ट गेम में गेमिंग के लिए joystick का यूज़ किया गया तो वो joystick पैडल joystick ही थे। नेक्स्ट आते हैं एनालॉग joystick. एनालॉग joystick में बेसिकली पैडल joystick और डिजिटल joystick दोनों ही प्रकार के joystick के गुण मिले होते हैं। इसमें एनालॉग joystick में मूवमेंट्स को मेज़र करने के लिए पोटेंशियोमीटर का यूज़ किया जाता है। आइए अब नेक्स्ट बात करते हैं पीसी एनालॉग joystick के बारे में। PC analogue joystick basically normal joysticks की तरह ही होते हैं, पर इसमें अतिरिक्त बटन्स दिए होते हैं, यानी कि अधिक कीज़ होती हैं और इनको यूएसबी के थ्रू कंप्यूटर से कनेक्ट किया जाता है। और लास्ट बात करते हैं जॉयपैड्स के बारे में। बेसिकली ये जॉयपैड्स अन्य जॉयस्टिक्स की तरह नहीं होते, बल्कि इन्हें हाथ में आसानी से पकड़ा जा सकता है। इनका यूज़ गेमिंग के लिए किया जाता है। <clears throat> ये भी साधारण joystick की तरह होते हैं और इनमें बटन्स की संख्या काफ़ी अधिक होती है। पी एस टू इत्यादि में यूज़ होने वाले जॉयस्टिक्स को ही joypad कहा जाता है। आप देख सकते हैं, it's a Xbox remote या एक्सबॉक्स joypad कह सकते हैं हम इसको। So thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें इस चैनल को। इसके साथ ही अगर आपको अन्य किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो कमेंट करना ना भूलें। तो याद रखें, मैं हूँ आपका दोस्त रोहन वर्मा।